हेलो दोस्तों, my name is Nishant, Nish study IQ में आपका स्वागत है। अगर आपको मेरे लेक्चर की वीडियो नोटिफिकेशन और पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पर at Nish study IQ के नाम से ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के हम इस लेक्चर में देखेंगे रशियन रिवॉल्यूशन। इससे पहले हमने देखा था industrial revolution, American revolution, French revolution, Italy unification, Germany unification. उसके बाद हम देखेंगे world war one, world war two, cold war और यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन। तो सबसे पहले हम इसका देखेंगे इंट्रोडक्शन, क्या क्या बैकग्राउंड था रशियन रिवॉल्यूशन से पहले, क्या क्या कॉजेज थे रूसो जापानीज वॉर को, रशियन सिविल वॉर और क्या क्या इम्पैक्ट हुआ रशियन रिवॉल्यूशन का। तो सबसे पहले एक इसकी वन लाइन डेफिनेशन ये है कि 1917 में रशिया के अंदर रिवॉल्यूशन होता है, एक फरवरी में, जो फरवरी से चलता है टिल अक्टूबर तक। तो जो फरवरी रिवॉल्यूशन है ये इकोनॉमिक क्राइसिस के वजह से आता है और जो वर्कर्स की कंडीशन है यहाँ पर बहुत बेकार हो चुकी होती है, तो वो डिमांड करते हैं कुछ रिफॉर्म्स के बारे में। तो इस चक्कर में यहाँ पर ये फरवरी रिवॉल्यूशन होता है। फिर अक्टूबर रिवॉल्यूशन में क्या होता है, जो यहाँ पर अभी रोमानोव डायनेस्टी का रूल होता है, तो ये जो जार डायनेस्टी, जो रोमानोव डायनेस्टी का जो रूलर होता है जार निकोलस सेकंड, उसको भैया हटा दिया जाता है। तो यूएसएसआर की फिर इस्टेब्लिशमेंट होती है, जो पहली कम्युनिस्ट पार्टी बनती है वर्ल्ड की, और ये 1991 में यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हो जाता है। तो क्या होता है कि 1884 में नया राजा बनता है ये रोमानोव डायनेस्टी का, जिसका नाम होता है जार निकोलस सेकंड। तो अब क्या होता है, यहाँ पर एक बंदा होता है जिसका नाम रासपुतिन होता है। तो जो जार होता है और उसकी वाइफ होती है जरीना, भैया वो इससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। तो रशिया के अंदर क्या एक रूमर्स फैल गई होती है कि ये जो जरीना है और रासपुतिन का एक अफेयर चल रहा है। तो इसकी वजह से जो वहाँ के लोग हैं उनमें गुस्सा होता है मोनार्की के अंदर और राजा रानी के अगेंस्ट में। तो किन किन कॉजेज की वजह से ये रशियन रिवॉल्यूशन होता है। तो क्या होता है अब तक ये जो रशिया है यहाँ पर ये पूरा का पूरा एक एग्रीकल्चर पर डिपेंड है, ये एक एग्रीकल्चरियन कंट्री है और ये इसमें इस टाइम तक भैया बहुत ही ज़्यादा मिनिमल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होता है। यहाँ पर जो एरिस्टोक्रेट होता है और जो क्लर्जी होता है वो गवर्नमेंट को डोमिनेट करते हैं, यानी कि जो इस देश को चला रहे होते हैं ऊंचे तबके के लोग, वो ज़्यादा हिस्सेदारी लेते हैं देश को चलाने में। अब भैया जो यहाँ पर वर्कर्स की हालत थी वो वो बहुत बेकार थी। तो अब क्या है, ये जो है सेवनटीन सेंचुरी से रशिया जो है एक ही डायनेस्टी के अंदर था, सेवनटीन सेंचुरी से, तो 300 सालों से ये रोमानोव डायनेस्टी रूल कर रही थी। तो जो यूरोप में फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ और जो इनलाइटनमेंट था, तो इसकी वजह से जो है रशिया के लोगों में आइडियाज़ आए कि भैया हम भी रिवॉल्यूशन करेंगे, हम भी डेमोक्रेसी लाएंगे अपने देश में, राइट्स देंगे इंडिविजुअल को और एक अकाउंटेबल गवर्नमेंट को फॉर्म करेंगे रशिया के अंदर में।
अब क्या होता है, यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट लीडर होते हैं इसके अंदर, एक पहला होता है कार्ल मार्क्स, दूसरा व्लादिमीर लेनिन। तो ये जो कार्ल मार्क्स है ना, ये इसने ये कम्युनिज्म के बारे में बताता है। ये कम्युनिज्म में क्या होता है, ये बोलता है जो पावर है वो हमेशा प्रोलेटेरिएट के पास होनी चाहिए, यानी कि जो वर्कर वर्कर्स होते हैं, जो वर्किंग क्लास है, उनके पास होनी चाहिए पावर। तो ये जो कार्ल मार्क्स है ये आरएसडीपी को, आरएसडीपी पार्टी को बनाता है 1898 में। उसके बाद क्या होता है, ये जो पार्टी होती है 1903 में डिवाइड हो जाती है, एक बोल्शेविक में और एक मेंशेविक में। ये आइडियोलॉजी के कारण में इनका डिवीजन हो जाता है। ये बोल्शेविक वाले कहते हैं कुछ और और मेंशेविक वाले कहते हैं कुछ और। ये जो बोल्शेविक का मतलब होता है, इसका मतलब होता है मेजोरिटी और मेंशेविक होती है माइनॉरिटी। लेकिन क्या था, ये उस टाइम पर जो ये बोल्शेविक पार्टी थी वो थी माइनॉरिटी में, लेकिन ये मेंशेविक थी मेजोरिटी में। तो ये जो लेनिन है ये मॉडिफाई कर देता है कम्युनिज्म की डेफिनेशन को। अब ये कहता है ये जो प्रोलिटेरिएट है ना, यानी कि जो वर्किंग क्लास है, इनकी डिक्टेटरशिप होनी चाहिए ये रूल करने के लिए। तो अब क्या हुआ, 1904 से 1905 में रशिया और जापान की लड़ाई होती है, वो भी मंचूरिया और मंचूरिया को लेके, कोरिया और ये पोर्ट आर्थर को लेके। ये जो है ये मंचूरिया जो रीजन है और ये कोरियन रीजन है, ये बहुत ज़्यादा रिच था आयरन और आयरन ओर्स के लिए। और क्या है, ये जो पोर्ट आर्थर है, इस टाइम पे क्या होता था, जो रशिया था उसके पास कोई भी एक वार्म वाटर नहीं था जिससे उसके जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता था वाटर के जरिए वो कर सके। इसकी वजह से रशिया और जापानीज जो है इस पोर्ट आर्थर के लिए लड़ते हैं। फिर क्या होता है, इस लड़ाई में रशिया की हार होती है, तो जिसकी वजह से 1905 में एक रिवॉल्यूशन होता है रशिया के अंदर। अब जो है वर्कर्स स्ट्राइक कर देते हैं और वो रिफॉर्म्स की बात करते हैं। तो यहाँ पे जो राजा होता है जार निकोलस सेकंड, वो इस स्ट्राइक को रोकने के लिए अपने ही लोगों को भैया मरवा देता है और इस इवेंट को कहा जाता है ब्लडी संडे, क्योंकि ये उस दिन संडे का दिन था। फिर उसके बाद क्या हुआ, जब पूरे देश में स्ट्राइक चलती है तो अब इसको ये प्रोटेस्ट को रोकना होता है, तो फिर वो एक अक्टूबर मैनिफेस्टो निकालता है ये जार निकोलस सेकंड, उसमें वो रूल्स बताता है। फिर क्या होता है, वहां पर एक ड्यूमा, जो इंडिया में पार्लियामेंट है, लोकसभा और राज्यसभा, ऐसे ही वो वहां पर रशिया के अंदर अपनी पार्लियामेंट को इस्टेब्लिश करता है, जिसको ड्यूमा बोलते हैं। ये क्या है, एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है। तो इस ड्यूमा के अंदर ये पीटर स्टोलिपिन नाम का एक आदमी होता है जिसको पीएम बना दिया जाता है ड्यूमा का, और ये 1906 से लेके 1911 तक यहाँ पर रहता है। अब उसके बाद 1911 में जो राजा होता है वो इस, इसको मरवा देता है, जिसकी वजह से ये जो ड्यूमा होती है वो फेल हो जाती है।
फिर वर्ल्ड वॉर वन की स्टार्टिंग होती है। तो ऐसा माना जाता है कि ये जो रशिया था, एक इसका भी एक हिस्सेदारी थी कि जो वर्ल्ड वॉर वन को स्टार्ट होता है करवा। तो इस वर्ल्ड वॉर वन में क्या होता है, ये अपने 20 लाख सैनिकों को खो देता है और 80 लाख सिविलियंस को इसमें मारे जाते हैं। तो 1917 में अब क्या होता है, इस टाइम तक जो है पूरे रशिया में इकोनॉमिक क्राइसिस और फूड शॉर्टेज होने लगता है। तो जो ओटोमन एम्पायर होता है, जो इस टाइम अभी कोलैप्स होने की कगार पर होता है, वो क्या करता है, बाहर से जितने भी शिप्स आते हैं रशिया की तरफ, वो भैया उनको आने नहीं देता, जिसकी वजह से क्या होता है, वहाँ पर 1917 में रिवॉल्यूशन हो जाता है और फिर एक सिविल वॉर चालू हो जाती है रशिया के अंदर, जो 1917 से 1922 तक चलती है। इसमें 20 से 30 लाख कैजुअलिटीज होती है। फिर क्या इम्पैक्ट होता है इसका पूरे Russian RevolutionLecture-6 का? अब जो यहाँ पर मोनार्की थी उसका खत-, उसको ख़त्म कर दिया जाता है और जो कम्युनिज्म है, जो वर्कर्स की, जो वर्किंग क्लास की बात करते हैं भैया, वो असली में दिख-, दिखाई देती है यहाँ पर। अब जितनी भी रिसोर्सेज है वो सारी की सारी नेशनलाइज कर दी, जितनी भी प्राइवेट प्रॉपर्टीज है सब नेशनलाइज हो गई, सारे बैंक, स्कूल्स सब, सारे हॉस्पिटल सब ये नेशनलाइज, सब गवर्नमेंट के अंडर में आ जाते हैं। ये प्राइवेट प्रॉपर्टी का कंसेप्ट इसको अबॉलिश कर दिया जाता है और ये कमांड इकोनॉमी के बारे में बात करते हैं, यानी कि जो अब ये फाइव ईयर प्लान का कंसेप्ट लाते हैं कि जो भी हम डेवलपमेंट करेंगे इस फाइव ईयर प्लान के अंदर करेंगे, और ये 1928 में लेके आते हैं। जो इंडिया ने फाइव ईयर प्लान लिए थे वो यहीं यूएसएसआर से लिए थे। फिर क्या होता है, ये पहला रिवॉल्यूशन बनता है जो एक इस्टेब्लिश करता है ट्रू इक्वालिटी, जो एक इक्वालिटी के बारे में बात करता है। तो दोस्तों ये था हमारा Russian RevolutionLecture-6। नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे world war one. So guys thank you, like comment share and subscribe.